Welcome to cricket documentaries. आज की कहानी एक ऐसे इंसिडेंट की है जिसने पूरे क्रिकेट जगत को हिला के रख दिया था। क्रिकेट में हमने बहुत से क्राइम इंसिडेंट्स देखे हैं, चाहे वो नाइनटीन नाइंटी सिक्स का इंडिया श्रीलंका मैच हो या फिर स्पॉट फिक्सिंग मैच फिक्सिंग हो। लेकिन अब तक का सबसे बड़ा और कंट्रोवर्शियल क्राइम इंसिडेंट था पाकिस्तानी कोच bob Woolmer की डेथ। दो हज़ार सात O D I cricket world cup शायद अब तक का सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल क्रिकेट वर्ल्ड कप। ये वो वर्ल्ड कप था जिसमें हमें ना ही इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच देखने को मिलती है, इंडिया और पाकिस्तान जैसी बड़ी टीम्स ग्रुप स्टेजेस में बाहर हो जाती है। इस बार की पाकिस्तानी टीम उतनी एक्सपीरियंस नहीं थी, जहां पे वसीम अकरम और वकार यूनिस जैसे बॉलर रिटायर हो चुके थे और शोएब अख्तर और मोहम्मद आसिफ जैसे बॉलर्स इंजर्ड थे। तो एक वीक पेस अटैक के साथ इस बार पाकिस्तान को ये दो हज़ार सात का ओडीआई वर्ल्ड कप खेलना था और शायद यही रीज़न था कि पाकिस्तानी टीम ने इस वर्ल्ड कप में सबसे खराब प्रदर्शन किया। अपना पहला मैच वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ चौवन रन से हार जाती है और दूसरा मैच आयरलैंड टीम, जिन्होंने अभी अभी क्रिकेट खेलना शुरू किया था, उनके सामने भी पाकिस्तान टीम हार जाती है और इस वर्ल्ड कप से बाहर हो जाती है। लेकिन अपनी आखिरी मैच से तीन दिन पहले अठारह मार्च दो हज़ार सात को bob Woolmer की डेड बॉडी अपने ही होटल रूम में पाई जाती है।
Welcome back. Mystery and intrigue are swirling around the death of Pakistan's cricket coach Bob Woolmer. Jamaican police have confirmed he was strangled. They say he almost certainly knew his killer or killers.
Initial reports में डेथ का रीज़न हार्ट अटैक माना गया था, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसी थियरीज सामने आई जिसने इस पूरे केस को बहुत ही कॉम्प्लेक्स बना दिया, जिसमें डेथ की एक रात पहले inzmaan ul huq और Kamran Akmal का bob Woolmer को मिलने जाना हो, या फिर या फिर असिस्टेंट कोच के नाक के ऊपर खरोच के निशान मिलना हो, या फिर टीम के मैनेजर का उस दिन नाम बदल के होटल में एंट्री लेना। अगले तीन महीने तक इस केस की इन्वेस्टिगेशन चलती है। बीस मार्च दो हज़ार सात को उनकी पहली ऑटोप्सी होती है, जिसको आगे चल के फेक माना जाता है। और अब तक ये खबर पूरे मीडिया में बाहर हो चुकी थी। मीडिया, फैंस और क्रिकेट एक्सपर्ट इस पे अपना ओपिनियन एंड थियरीज बता रहे थे। बाईस मार्च दो हज़ार सात को पुलिस ने इसे एक मर्डर केस की तरह इन्वेस्टिगेशन करना चालू किया। यहाँ तक कि उस वक्त पे वर्ल्ड कप को कैंसिल करने तक की बातें चल रही थी। थर्टी मार्च को मार्क शील्ड, जो कि इस केस के चीफ इन्वेस्टिगेटर थे, उन्होंने ये कंफर्म किया कि वुल्मर की डेथ मैनुअल स्ट्रैंगुलेशन यानी कि गला घोटने की वजह से हुई है।
और उसी वक्त पे Woolmer की वाइफ गिल Woolmer का ये बयान आता है कि Woolmer एक बुक लिख रहे थे जिसमें उनके पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ के जो रिलेशंस थे, क्रिकेट स्कैंडल्स के बारे में लिखने वाले थे। और उनका ये मानना था कि इसी वजह से पीसीबी ने Woolmer का मर्डर करवाया था।
There is speculation he was going to blow the lid on corruption and match fixing in the sport. Neil Roberts has the latest on the murder mystery.
Mister Woolmer's death was due to asphyxia as a result of manual strangulation. In these circumstances, the matter of Mister Woolmer's death is now being treated by the Jamaica Police as a case of murder.
ये investigation करीब दो महीने तक चलती है। उसके बाद पीसीबी अपने प्लेयर्स पे इन्वेस्टिगेशन करने से मना कर देता है और लैक ऑफ एविडेंस के चलते इस केस को क्लोज करने की सजेशन देता है। और उसके बाद अठारह जून को जमैका पुलिस इस केस नेचुरल डेथ का रीज़न देकर क्लोज कर देती है। लेकिन कई क्रिकेट फैंस का आज तक मानना है कि पीसीबी की interference, investigation delay and fake autopsies ने इस मर्डर को दबा दिया है।